अगर आप Aviation में अपना career बनाना चाहते हैं और किसी भी तरह की कोई भी गाइडेंस आप चाहते हैं, किसी भी तरह का कोई डाउट है जिसे आप क्लियर करना चाहते हैं, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, एसएमएस कर सकते हैं। दोनों ही नंबर्स लगातार आपके टीवी सेट पर फ्लैश हो रहे हैं। ब्रेक से लौटे हैं, कॉलर हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, नीतू जी हैं, इनका सवाल जानते हैं। जी नीतू जी कहें।
हेलो नमस्ते सर।
जी नमस्ते।
सर अ, मैं सर मैंने बीकॉम की हुई है दिल्ली यूनिवर्सिटी से डिस्टेंस से, बट सर मेरे 49% मार्क्स थे जो कि बीएड करने के लिए अ, पूरे नहीं है।
हम्म हम्म
सर मुझे टीचिंग लाइन में ही जाना है, तो सर मुझे अ, कौन सा कोर्स में अपने आप को एनरोल करना चाहिए?
हम्म
और सर।
बिल्कुल, क्या करना चाहिए ऐसे में हम जानते हैं। आ, क्या कहेंगे?
बीएड के लिए देखिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए, ग्रेजुएशन फोर्टी नाइन परसेंट है तो बीएड कर ही नहीं सकते हैं।
हम्म और इनके 49% है, लेकिन कोई और रास्ता है जिससे ये टीचिंग लाइन में जा सकती हैं?
जे नर्सरी टीचिंग लाइन में जा सकते हैं, जेबीटी जिसको बोलते हैं, तो उसमें जा सकते हैं कि टेन प्लस टू के बाद हम नर्सरी टीचिंग लाइन खुली है एंड आप ग्रेजुएशन में एक की हैं तो जेबीटी कर सकते हैं।
हम्म हम्म क्या, कैसे, क्या प्रोसेस रहता है?
ये नर्सरी ये दो साल का प्रोग्राम्स होते हैं एंड एंड कुछ कॉलेजेस होते हैं जो कि नेशनल टीचर्स काउंसिल के मान्यता प्राप्त हैं एंड वो आपको प्रोग्राम देते हैं, बट मिनिमम क्वालिफिकेशन है टेन प्लस टू।
हम्म हम्म जी
लेकिन आप ग्रेजुएशन किए तो you are also more qualified, तो जेबीटी एक स्कोप होगा, और नहीं तो टीचिंग लाइन पे आपको और जाना है तो फिर थोड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव लाइन में जा सकते हैं।
बिल्कुल, ओके,
शायद बीए बीकॉम हो गया तो फिर एम ऑप्शंस है, कोई ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल, तो ऑप्शन है यहाँ पर, इनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम Aviation की अगर हम बात करें स्पेशली, तो एडमिशन क्राइटेरिया क्या होता है?
एडमिशन क्राइटेरिया देखिए जी, इनकेस हम टेक्निकल साइड पे जाते हैं तो डेफिनेटली हमारा टेन प्लस टू में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स होनी है।
हम्म
नॉन टेक्निकल में हम जाते हैं जैसे कि कार्गो हो गया, कैबिन क्रू हो गया, ग्राउंड ड्यूटीज हो गया, these are non non technical.
हम्म
उसमें कोई भी स्ट्रीम चलता है टेन प्लस टू, बट मिनिमम आपको टेन प्लस टू होना है।
हम्म
सपोज हम हम जाना चाहते हैं कैबिन क्रू में एयर होस्टेस और स्टीवर्ड बनने के लिए, तो इसका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है इस ten plus two, but generally airlines prefer करते हैं स्टूडेंट जो कि ग्रेजुएट्स हैं और जिनकी काबिलियत है, नॉलेज है, एग्जैक्ट।
हम्म जी ji हम्म बिल्कुल, तो मतलब काबिलियत, नॉलेज ज्यादा होगी। विक्की जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं, इनसे बात कर लेते हैं। जी विक्की जी कहें।
हेलो।
जी।
हाँ जी सर, मैं ये पूछना चाहता हूँ, मैंने ना बीकॉम किया हुआ है, है और मेरी जो बैकग्राउंड है वो कॉमर्स की तो है ही है।
हम्म
तो मैंने पहले बिजनेस किया था, तो बिजनेस में मैं सक्सेस नहीं रहा Medical के में।
जी जी जी, आपकी आवाज हम तक पहुंच रही है।
हेलो। तो अब मैं जानना ये चाहता हूँ, अब मैं ये कंप्यूटर्स में अपना career बनाना चाहता हूँ।
कंप्यूटर्स में आप अपना career बनाना चाहते हैं, क्या कर सकते हैं? संजीव जी।
कंप्यूटर्स में बनना चाहते हैं तो पहले बीसीए क्यों नहीं किए, बीकॉम में क्यों चले गए? दैट मीन जो हम सवाल अभी डिस्कस कर रहे थे, कंफ्यूजन है, शुरू से कंफ्यूजन है।
कंफ्यूजन है। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
एंड इस कंफ्यूजन का जो मिनिमम क्राइटेरिया है, ये टेंथ लेवल के बाद ही हमको career काउंसलिंग और career पर्सपेक्टिव और जो हम बात व्याख्या कर रहे थे कि अपने अंदर जाओ, पूछो मुझे क्या करना है, एम क्या है, गोल क्या है, कैसे पहुंचेंगे, ये टेंथ के बाद शुरू होना चाहिए। तो ये उदाहरण है, एक एग्जाम्पल है कि हम कित-, कितना ज्यादा रहती है।
कि कंफ्यूजन बहुत ज्यादा रहती है, लेकिन अब कंफ्यूजन हो गई है, अब ये सोल्यूशन चाहते हैं।
सोल्यूशन है तो कोई इजी मेड सोल्यूशन नहीं है।
जी।
तो बीकॉम आप किए हैं, आप अभी कंप्यूटर जा, में जाना चाहते हैं, एक तो मार्केटिंग लाइन आपको खुला है कि कंप्यूटर पेरिफेरल जो होते हैं उसको मार्केटिंग आप कर सकते हैं, एमबीए करके मार्केटिंग कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
दूसरी चीज है आपका मैथमेटिक्स टेन प्लस टू में था कि ग्रेजुएशन में थी, तो फिर आप एमसीए कर सकते हैं। You can do options हैं, यस।
बिल्कुल, तो ऑप्शंस हैं यहाँ पर। अगर हम एवि-, Aviation की ही स्पेशली अगर हम बात करें तो क्या, अ, कोई एंट्रेंस एग्जाम होता है इसके लिए, इंटरव्यू होता है, क्या होता है?
देखिए Aviation जो हम बात करें एक बहुत बड़ी चीज है Aviation, ओके। टेक्निकल लाइन होता है, जैसे कि एयरफोर्स में हम इंजीनियर बनना चाहते हैं, कि पायलट बनने चाहते हैं, कि उड़ान भरना है हमको Aviation पे, तो उसके लिए NDA entrance, national defence academy साल में दो बार होती है एंट्रेंस एनडीए, यस।
हम्म, जी, जी, हाँ, हाँ, बिल्कुल, तो एंट्रेंस एग्जाम यहाँ पर होता है। आपसे एंड में एक बहुत ही छोटा सा और बहुत ही प्यारा सा मैसेज चाहेंगे अपने व्यूअर्स के लिए।
देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट जो हमने पिछली बार भी कहा था कि एवरेज की बाहर कोई वैल्यू नहीं है। जब भी आप पे कोई career थोपा हुआ है या किसी के इन्फ्लुएंस में आपने लिया हुआ है तो आप उस career में एक एवरेज प्रोफेशनल बन के बाहर निकलेंगे। एंड यस, एब्सोल्युटली।
बिल्कुल, तो यहाँ पर डिसाइड आपको करना है, अपने दिल की आवाज यहाँ पर सुनिए। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए।
धन्यवाद।
तो हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि career वही चुने जो आपका दिल कहे, किसी से इन्फ्लुएंस होकर आपको अपना career नहीं चुनना है, अपने दिल से पूछना है, अपने दिल की आवाज सुननी है और उसके बाद कामयाबी की तरफ एक कदम बढ़ाना है। हाँ।